हेलो फ्रेंट्स, फ्यूजिं किचन में आप सब का बहुत स्वागत है उमीद करते हैं कि आप सब अपने घर में मज़े से वहेंगे और हमारी रेस्पी को भी ट्राइट करते होंगे आपको हमारी रेस्पी कैसे लगती हैं आप उमको कमेंट्स करके जरूर शेयर किया करें चाहिए आपको अच्छी लगी या नहीं लगी आप लिखके जरूर बताएं ताके हमें भी बता लगे अब फिर चलते हैं अपनी किचन की ओर आज की भी बोहत ही मज़ेदार सी रेस्पी बनाना शुरू करते हैं दौस्तों आज हमने आपके लोए बनाइए किशमिषकी चट्नी किश्मिश की भी चटनी बनती है इतनी मज़ेगी चटनी बनती है इसमें आपको तीखा, मीठा, खटा सारे फ्लेवर्स लगेंगे और इसका परोटी के साथ खाएं या ब्रेड में लगा के खाएं आपको इतनी मज़े के लगेगी आप अपनी उमलिया चाटते रह जाएंगे जब इसको खाएंगे तो चली आपको बताते ही हमने आपके लिए कैसे बनाई है सबसे पहले आप देखे हमने किशमिश लिया है हाफ कप कॉंटिटी हम यूज कर रहे है किशमिश को यूज करने से पहले आप अच्छे से इसको वाश कर लें क्यूंकि इसमें मिट्टी होती है काफी हमने भी इसको अच्छे से दो लिया था और हाफ कप अगर किशमिश है तो हमने साथ ही हाफ कप पानी लेना है जितनी आप किशमिश ले रहे हैं उतना ही आप पानी ले इसको हाफ कप पानी में हमने भिगो के रखा हुआ है आदे गंटे करीब आपने भिगो के रखना है और इस टाइम आप देखे कितनी फूल गई ह नचलिए अब चट्नी बननाना शुरूर कतें कि अब यला करतें इसकी अब आगे किश्मिश की चट्नी बनाने के लिए हम टू टेबल स्पून के करीब इसमें चॉप अद्रक डालेंगे लफली आपने चॉप कर लेनी है और साथ ही हम इसमें गॉल वाली मिर्ची एड़ करेंगे यह देखिए इसको गुंडु मिर्ची भी बोलते हैं इसकी डंडी हम अलग करके डाल देते हैं पांच हम यूज कर रह खटी, मीठी, तीकी आपको फ्लेवर्स लगेंगे इसमें इसको आप परांठे के साथ खाएं या कोई भी अपने मन पसंद स्नैक्स के साथ खालें बहुत ही आपको पसंद आएगी और यह चटनी को आप बना के रख सकते हैं एक महीने तक यह खराब भी नहीं होएगी और आपने इसको रखना है एटेट कंटेनर में और यह जो मिर्सी हमने डाली है इंको भी हमने अच्छे से दो लिया था अब साथ ही इसमें विनेगर एड करेंगे हाफ कप विनेगर डालेंगे और वाइट विनेगर आईगे विनेगर सही जो चटनी है प्रिजर्व होएगी अ अब हम इसमें ब्राउन शुगर एड करेंगे 2 टेबल स्पून इसकी कॉंटिटी है वैसे इस रेस्पी में ब्राउन शुगर ही जाती है अगर आपके पास नहीं है तो आप वाइट जो नॉमल शुगर आती है वो भी डाल सकते हैं लेकिन जो बेस्ट फ्लेवर्स है वो इस यह सारी चीजे हमने डाल दी है अब हम फ्लेमाउन का देते हैं बहुत ही डिफरेंट तरीके की यह चटनी बन रही है आपने ऐसी नहीं बना के खाई होगी अभी इसमें बॉil आने का वेट कते हैं एक बर मिक्स का देते हैं सारी चीजे अगर आपको और भी कोई चटनी की देखनी है हमने अपने चैनल में जैसे बहुत ही डाली है चटनी की अलग अलग तो आप उपर लिंक को क्लिक करके देख सकते हैं अभी आप देख रहे होएंगे आ रहा होगा लिंक एक बॉil आने का वेट करते हैं इसमें सबसे पहले इस टाइम पर आप देखिए बॉil आन 10 मिनिट्स के बाद 10 मिनिट्स हो गए है अब हम इसे खोल के चैक करते हैं बहुत ही अच्छी कुछबू आ रही है इसमें से और इस टाइम आप देखिए जो किश्मिश है उसमें विनेगर सोक कर ली है अभी इससे जादा हमने कोकनी करना हम फ्लेम ओफ कर देंगे और इसको नहीं ठंडा हो जाएगा सबकुछ हमने इसको बलेंड करना है लेकिन इसको हमने फाइन पेश नहीं बनाना यह थोड़ Queen जोना चाहिए बीच में आपको पीसि आने चाहिए इसमिश के पूरा फाइं आपने नहीं ब्लेंड करना है पिर हम आपको मिलते हैं जब आप इसको पीस रहे हो, यह देखिए, देखने में कितनी टेम्टिंग लग रही है, बहुत ही मज़े की बनती है इसको आप परोठी के साथ खा सकते हैं, या ब्रेड में ऐसा स्प्रेड लगा के खा सकते हैं, आपको बहुत ही पसंद आएगी, आप इसको जुरूर ट्रा सकते हैं, बढरो पस्प्रेड भूरूर के टी ए क्वर में देखिए, आपको रहा हैis के साथ खा सकते हैं, आपको जगगिएूर झाएगने में गल्रgn र haftे खालना यानी है मूलिगा कि जो कितनी नहीं देखिए, आपको पस्पा आपको म हूंते हैं